आपके साथ मैं हूँ श्वैता मिश्रावस्ती यानि नजर अब लोगसमा चुनावी प्लैन के जरिये बीजेपी आलकमान ने वोट समी करण का पूरा पूरा ख्याल रखा है ताकि बीजेपी दोज़र चौबिस के रण में बंबंभो और इस कैमरेट गणित का राइस्थान में भी असर देख सकता है हर राज में बीजेपी सधी रणीती के तहट काम कर रही है फिर चाहे मंतिर मंडर विस्तार हो या बात संगठर में विस्तार की आज चर्चाइसी खास बुद्देपर और चले इस खास बुद्देपर चर्चा के लिए खास महमान हमारे साथ जुड़ चुके सबसे पहले उन से रूबरू करा दे आपको हमाए साथ है बीजेपी प्रवक्ता मुकेश पारिक जी कॉंग्रिस प्रवक्ता भरत में एकवाल जी और साथी राजीतिक विश्लेशत एस पी मित्तल जी भी चर्चा में शामिल हुए बहुत स्वागत है आप सभी का बिग फाइट लाइव में मुकेश पारिक जी आपसे ही शुरुआत करते हैं मध्यपरदेश में आज मंत्री मंदल का विस्तार हुआ 28 मंत्रियों ने शपत ली इंतजार राजस्थान को लेकर है लेकिन जो सोशल इंजिनरिंग में नजर आई क्या उम्मीद करें ऐसा ही कुछ परिद्रिश रहेगा मंत्री मंदल विस्तार को लेकर राजस्थान में भी निश्टी तुरूप से राजस्थान में मंत्री मंदल का शिग्र गठन होगा और साथ ही साथ हमारे जो राजस्थान के जितने जिल्ले हैं सभी जिल्ले के अनुसार, छेतर के अनुसार सब हमारे सब को पृतिनने देत si मिले सब समाज को पृतिने देत my mewelें इसी प्रकार से मंतरी मंडल का गठन होगा और एक ऐसी सरकार जो लंबे समय से इंतिजार था वह सकतार डबल एंजिंड new की सरकार बनी है जो जिस देह को लेके हम चल रहे हैalar सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रियास उसी दे के साथ राजस्थान आगे बढ़ेगा और राजस्थान में चाहे लो एंड ओर्डर की इस्तिती रही हो चाहे राजस्थान में करेप्शन का मुद्दा हो और चाहे राजस्थान में जिस परकार की पहले उसको लेके हमारी सरकार आगे बढ़ेंगी भरत में एकबाल जी, जो MP में नजर आया उसका कितना सर आपको लगते कि राइस्थान में भी होगा क्योंकि इन्तिजार तुर राइस्थान में भी है, माना जा रहा है कि कल या परसों तक ये विस्थार हो जाएगा देखे शोहता जी सबसे बड़ी बात जो सोशल इंजिनिरिंग की बात कही जाती है अगर राजनीतिक द्रश्टी कौन से भी देखा जाये तो समविधान के अंदर इसका मतलब होता है सबी वर्गों को साथना सबी को समान अधिकार देना और रही बात राजस्तान की तो देखी राजस्तान में जो भारती जन्ता पार्टी सबका साथ सबका विकास की बात करती है यह अब देखने को मिलेगा मंत्री मंडल में किस तरीके से सबका साथ लेकर चलते है दलितों के उत्थान की बात भारती जन्ता पार्टी करती है क्या दलितों में, SC, ST में केबिनेट मंतरी बनेंगे, क्योंकि कॉंग्रेस ने देखिए, जब मंतरी मंडल का विस्तार हुआ था, पांच के आज़ पास लगबक केबिनेट मंतरी बनाएं, महिलाओं की बात जहां भारतिय जन्ता पार्टी बार बार करती है, तो क्या महिलाओं को प्रतिनित्त देंगे चाहे शकुंतला रावजी रही ममता बुपेज जी रही कृष्णा पुनिया जी हर एको महिलाओं को हमने प्रतिनित्त दिया और अभी बात सबके साथ सबके विकास की की जाती है तो शोयता जी देखिए राजस्तान की साथ करोड की जंता ने अपना मत बाटिय जंता पार्टि को दिया और जब आप चुनाओं में चुनकर आते हैं तो सभी वर्ग के आप नेता बन जाते हैं सभी वर्ग को साधने का काम आपको करना पड़ता है लेकिन देखिए माइनोर्टी वर्ग को इन्होंने एक टिकिट तक नहीं है तो किस तरीके से द्यक्षपत से अटाया गया, संभावना यह थी कि अगर वो चुनाव जीत कर आते हैं तो डिप्टी CM की या CM की दावेदारी में थे लेकिन उनकी भी अवहिलना की गई, किरोडिलाल मीना जी ने 5 साल संगर्श किया, मीना समुधाय को एक उम्मीद थी कि उनको डिप्टी CM का पद दिया जाएगा, लेकिन वहां पे भी उनकी अवेलना की गई, तो इस तरीके से देखना पड़ेगा, लेकिन यह अवेलना आपको क्यों लगता है, क्योंकि अगर ऐसे एक एक कास्ट को हम देखेंगे, और हर कोई चाहेगा कि हम CM बन जाया, तो CM तो एक ही बन सकता है, लेकिन यह जरूर है कि जो मंत्री मंडल हो, क्योंकि उस पे स्कोप जादा होता है, 15-20 माना जा रहा है, राइस्थार में बन सकते हैं, तो ऐसे में क्या उमीद नजर आ रही है, और इसका असर क्या होगा, ओंग इस इससे कैसे देखेंगे, 15 प्रतिशत आप मंत्री बना सकत हैं, तो उसके साथ उस पोर्टफोलियों में उनको क्या जिम्मेदारी देते हैं, वो भी देखने की बात होगी, मुझे नहीं लगता कि जिस तरीके से भारतिय जनता पार्टी बाते कर रही है, यह से फ़र सिफ जिस तरी से परची सिस्टम हमने भक्यमंत्री जी के चैयन मे देखा उसी तरीके से यहां मंत्री मंडल में ना हो, इंडिपेंडेंस बनी रहे, स्वतंतरता बनी रहे मंत्रियों की और जनता के जो काम पिछले 22 दिन से रुके वे हैं, वो जल्द से जल्द पूरे हुए, तीन तारिक को परिणाम आने के बार 15 दिसंबर को शपत ली जात इसलिए बार-बार सवाल बे उट रहे हैं, एसमें मितल जी, हमाई साथ है राजितिक विशले शक, एसमें मितल जी, मद्यप्रदेश में जो मंत्री मंडल का गठन हुआ, जो विस्तार हुआ है, राइस्थान में उसका कितना असर आपको लगता है होगा, ये कैबिनेट क्या नाम से अमर कर रही है, हम आद मद्यप्रदेश का देखें, तो मद्यप्रदेश में 28 मंत्रियों को सपत दिलाई गई, इसमें से 18 कैबिनेट के हैं, 6 जो है वो राजिमंत्री है, इन 28 मंत्रियों में से 12 मंत्री OBC के हैं, इससे अंदर ले लगाओ कि आप OBC का कितना खय और एस्टी के चार हैं, और 28 में से सामान्द वर्थ के कुल 7 मंत्री है, इससे अंदाजा लगाओ सकता है कि OBC और उसके साथ ही, एस्टी, एस्टी के जो और विजायक जो हमको किस तरीके से मंत्री मंद्र ने फ्राद मित्ता दी जा रही है, मुझे लगता है कि जो से 17 मंत्री है वो पहली बार विजायक बने, राजिस्तान के पहली बार विजायक बने, उनकी संबावना उझे जादा लगती है कि वो मंत्री बनेंगे, इसके साथ ही हमने यह देखा कि कहनाम कि मंद्द्पृ बद्देश का पैटर्ण वाजिस्तान में अपना आ जाएगा, न पहला ही जो पाजी में सबस्क्राइए जो एक अब यो चुола कि रादी परदक्रा को के लिए ँदमारे देखें तो किरोडित लिए राज-वदेंस इक राटोर हैं वावालकनाथ नाथ हैंusion कि पर संभावना वंती है यानि यह जो मंत्री मंदल ना घटान होगा जिस तरह मद्रप्रदेश में होगा वैसा मुझे लगता राजिस्तान में होगा युवां का और अनुभी लोगों का मिला जुला मंत्री मंदल होगा बिलकुल लेकिन मुकेश फारिक जी यह तो एहम है औ वो भी पहली बार विधायक बने भजनलाल शर्मा इसके लाद उनको मुकी मंत्री के पद तक पहुचाया गया और अब वो अपरी जब्मदारी का निर्वान भी कर रहे है जो तस्वीरे भी रोजाना नजर आती है मुकेशी ऐसे में कितना एहम रहेगा कि युवाओं के से बात ना करके वो युवाज पहली बार विधायक बने उन्हें मंत्री मंदल में ज़ादा मौका देना देखिए मंत्री मंडल में कौन-कौन बनेगा ये तो मंत्री मंडल का गठन होने के पस्चात ही मालूम चलेगा लेकिन ये बिलकुल टै है कि युवा भी रहेंगे और जिनके अनुभाव है अनुभावी भी रहेंगे और एक सरकार गुड गवर्नेंस वाली सरकार रहे वो भी चलेगा साथ ही हमारे कॉंग्रेस के साथी ने जो सवाल उठाया उन्होंने का नजर अंदाज किया गया मुझे आश्यर होता है जब कॉंग्रेस के साथी ऐसी बात कहते हैं आपने सचिन पाइलेट को कितना नजर अंदाज किया राजस्तान की जनता से छुपा हुआ नहीं है आपने सचिन पाइलेट का क्या हाल किया आपने नकारा और ना जाने उसको क्या-क्या आपने लांचन लगाए आप उसको भी नहीं बना पाए तो कॉंग्रेस सिर्फ और सिर्फ चिंता नहीं करें बीजेपी की चिंता इस बात की करें कि एक सकारात्मक विपक्ष की भूमिकार निभाए जनता ने विपक्ष में बैठाया है विपक्ष का जनादेश दिया है जहां तक भारतिय जनता पार् प्रसंद करने के लिए या हमारा वोट बैंक बनाने के लिए हम को इतुष्टी करन करें तो भारतिय जनता पार्टी एक बहुत अच्छी सरकार राजस्थान में तरफ है जो भरत में एकवाल जिने का कि एक भी अलप संख्या को टिकेट नहीं दिया क्या जी देखिए अगर हमारे पास कोई सौभाविक रूप से ऐसा कोई हमारा कारे करता है कि जिसको हम टिकेट दे सकते हैं तो देते हैं लेकिन सिर्फ हम इसलिए टिकेट नहीं देंगे कि ये कोई अलप संख्या को हमको टिकेट देना ही है तो हमारे जो भी चीज होती है जो भी बोर्ट ते करता है कि किसको टिकट करना लेकिन इस आधार पर कभी टिकट नहीं दिया जाता कि यह मुस्लीम है इसलिए इसको टिकट दे दिया जाए यह इसलिए इसलिए इसको टिकट दे दिया जाए यह आधार हमारे हां कहीं नहीं होता हमारे आधार होता है कि सब कैसे कि भरत में एकवाल जी जरूरी थोड़े नहीं अगर मंत्री बंडल में भी बहुत सारे अलग कास्ट फेक्टर होते हैं हम जिससे बात भी कर रहे हैं चलिए मौका कुछ को मिल पाता है लेकिन जिनको मिल पाता है और जो मंत्री बन जाते उनके लिए फिर कोई एक वर्ग नही देखे राजस्थान के अगर प्रश्ट भूमी की बात की जायत शुयता जी जाहिर सी बात है राजनीती के अंदर कई समीकरोनों को साधना पड़ता है जब आप किसी एक वर्ग विशेश को कोई प्रतिनी दित देते हैं तो उसके साथ उसका संपून समाज आरतिक रूप से शेक्षिणिक रूप से समाजिक रूप से उन्नती करता है और इसी लिए देखा जाता है कि वर्ग विशेश में हम जबी भी टिक्टो का भी बटवारा होता है तो सोशल इंजिनिरिंग करी जाती है अब इजिसे आप से आपने बताया है कि क्या पोर्टफोलो दिया लेकिन बात ही आती है कि आज ये सत्ता के अंदर है विपक्ष के अंदर नहीं है पिछले 22 दिन से राजस्तान की जनता टक टकी लगाए बैटी है कि जो योजना है माने निये पूर मुख्यमंत्री अशो गहलोज जी ने चलाई थी चाहे वो चिरन जी भी हो चाहे वो अन्य पूर्णा योजना है पैंचन है वो सब योजना है अज बंद पड़ी है आज माने निये मुख्यमंत्री जी ने आयुश्मान भारत की जो बात करी पांच लाग का इदायरा है और उसमें भी ऐसी सीसी 2011 में जो लोग लिस्टिड थे उन्हीं को वो योजनाओं का फायदा मि नहीं मिल रहा आप मंत्री मंडल का गठन करें कैबिनेट की बैटक बुलाए उसके अंदर प्रस्ताव लाए और ऐसे जो चीजे हैं जो आम जन को तुरित गती से लाब देंगी आपने मैं बार बार कहता हूँ पैट्रोल पे बड़ा बड़ा आपने बखान किया वैट कम कर साड़े साथ अजार करोड अभी आपको प्रतम किस्त के मिल गए केंद्र सरकार से उसको आप लगाईए ना क्यों आप लोगों को रोक कर बैटे मंत्री मंडल में आप जिसका गठन करेंगे इस चीज़े सवबाविक सी बात है लेकिन जाते बार भरत जी की मंत्री मंडल वि हमाई साथ अधिती भी जुड़ चुकी है दिली नियूज़ेटर अधिती नागर उनका रुख कर लेते हैं अधिती बेहद है में जब आज मद्र प्रदेश के मंत्री मंडल विस्तार हुआ उसमें OBC हो सवर्ण हो S.C.S.T. हो पहली बार विधायक बने हो या अधिक्तम उम इसके मद्दे नजर ये फैसले कितनी एहमियत रखेंगे ताकि वोड़ परसेंट भी बढ़े और सीट भी बढ़े और बड़ी जीत भी हो जो लक्ष लेकर बीजेपी चल रही है चल ये वापस अधिती से हम जुड़नी कोशिश करेंगे लेकिन हम ऐसाथ S.P.Mittal जी भी लगतार बने हुए S.P.Mittal जी अब सवाल लिटते कि जो भी फैसले आज होंगे जो भी फैसले इन तीन राज्यों में होंगे क्योंकि अभी विधान सभा का चुनाओ जिसे से में फाइलर माना जा रहा है लोग सभा के पहले वो बहुत एहमियत रखेंगे 2024 के लिए ऐसे में मंत्री मंदर विस्तार जो बद्धि प्रदेश में हुआ जो राइस्थान में होने वाला है लोग सभा के चुनाओ के बद्धि नजर इसे कैसे देखा जाए चुता देखें जो मार्थेंता पार्टी ने जो टिक्तों का वित्रम किया मुझे लगता है कि तभी से ही लोग सभा चुनाओ के इंदरी था जिस तरीके से क्याना से मद्ध्रदेश और राजिस्तान के अंदर सांसदों को चुनाओ रड़ाया वह इसी जहां में रखते हो लगा कि चुनाओ के चुनाओ होने जा रहे तो भार्ट्जेंता पार्टी मुझे लगातार इस बात का प्रयास करती है कि वह तो आगामी चुनाओ हो उनको दे रखती है आप दो को मद्ध्रदेश के अंदर मौनाल यादाओ को वहां पर बनाया गया तो उसके पीछे भी कहनाम चुनाओ ज्यान में रखा या यूपी के अंदर इस तरीके से जान लगा जया और खुद मद्ध्रत तेस नंदर 50-30 सब आबादी ओभी सी किया है तो हमेशा बाटियन दाप्रटी ने इस बात का लियान रखा और अभी मंत्री मंद्र के विस्तार में भी मुझे लगता है कि लोग सबाश्वा चुनाओ के लियान में रखके मंत्री के अन चुनाव के दोरान उनका पूरा हो सके और सबसे जो महत्पूर बात है कि जो आपने का था कि हम वेट कम करेंगे डीजल पैट्रोल पर वाकर ही कम होना चाहिए लेकिन इसकी साथ ही कांग्रेस को इस पात का भी जान करना चाहिए कि जो अस्वक जैलो साथ थे उनके पास में 20 म देखना चाहिए और आने वारे समय में अभी बारते इंता पार्टी का उसर देना चाहिए चूंकि अभी कहना में बहुमात आसिर किया तो मुझे लगता है कि कहना चीन लोग देखना चाहिए बेल्कुल ठीक है अधीति एक बार फिर वासा जड़ चुके अधीती मेरा सवा और कितने ऐसे चहरे हैं जिरे हम मंत्री में शामिल किया तो जो मद्धिप्रदेश का ये कैबिनेट गड़ी था उसका रिफ्लेक्शन राजस्तान में कैसे होगा क्या वाकि में राजस्तान में भी इन चीज़ों को ध्यान में रखा जाएगा और वो इस लिहास से क्योंकि लोग सभा 2024 भी फतेय करना है वोट समीकरण भी आहमियत रखेंगे हैं बिल्कुल देखें बिल्कुल यह सब कुछ जो भी होगा वो 2024 के इर्दगिर्द घुमने वाला है जो मुख्यमंत्री चैन हुए 2024 के इर्दगिर्द हुए जो डिप्टी सीम को बैलंसिंग फेक्टर ब बतोर विदायक चुनाओं के लिए वो 2024 के ले हुआ तो आप देखें कि हर एक चीज 2024 के ले हो रही है 2024 इतनी आहमियत रखता है कि जब विदाय्द जबा चुनाओं की तयारियां शुरू भी नहीं हुई थी श्वैता उससे पहले 2024 की तयारियों का आगाज आथ से 3 साल पहल राज राज राजस्तान मदप्रदेश चत्रजगर यह वो बेल्ट है 68 सीट इसमें आती हैं 2024 की प्रजान मंतुरी की जहां पर 100% रिजल्ट आने की उमीद है उस 100% को अचीव करने के लिए क्योंकि जब आसान यह नहीं होता कि आपके पास इतनी सीटे और आप एस इस वो सीट जो अगर हम पूर्वी बैल्ट की बात करें मध्यप्रदेश चत्रजगर राजस्तान बेहत महत्पून है तो इन सब में 100% रिजल्ट आएप कैसे आएगा पहला कि कोई भी एंटी इंकमेंसी नहीं कई बार जब सरकार रोल अप होती है कि एक बार कॉंग्रेस एक बार बीज में जनता की मस्तिश पर उनका कोई पिछला कारेकाल नहीं है अब जनता खाली पन्ने के साथ बैटी है कि देखते हैं क्या काम होता है दूसरी बात है कि अब जो मंत्रे मंडल हो रहा है जिसका जिक्र कर रहे थे उसमें आप यह देखेंगे कि जिन शेत्रफल के लिए हाथ स जहां पर ज्यादा अच्छा प्रदर्शन भाजपा ने किया है वहां के लोगों को अकॉमडेट किया जाएगा दूसरी बड़ी बात है आप जैसे इसका सबसे बड़ा एक्जामपल है कि मुख्यमंत्री भरतपूर से हैं भले ही सांगनेर जैपूर लोकसभा से वो जीते है सांगनेर की विदानसभा में जैपूर के लाके में लेकिन वह बिलॉंग करते हैं भरतपूर और भरतपूर वह इलाका है जो 2018 में कॉंग्रेस के पास था लेकिन इस बार भारते जिंता पार्टी ने अच्छा प्रदर्शन किया यार्सीपी का मुद्दा वहां पर था तो प दूसरा आप जाती समीकरण का ऐसा नया बुके देखेंगे जिसमें सब को समाहित किया जाएगा और यह सीधा सीधा टार्गेट है आप देखें जो ओबी सी का फैक्टर इंडिया गडबंदन कॉंग्रस आगे लेकर चलता था ओबी सी स्टी यह तमाम गडबंदन को फायर क पार्टी ने और जब मंत्री मंडल बनेगा तो उसमें नए चेहरे होंगे उसमें युवा चेहरे होंगे लेकिन अगर इसे मैंनौर्टी को एड़ करें तो देखे अगर बड़े लेहाद से देखे 2020 के लेहाद से जो भारति चंता पाटी सोच रही है कि उसको 400 पार का टारगेट करना है जो राजी गांधी के 403 के टारगेट को रहा के बड़ा टारगेट अचीव करना है उसके लिए देखे अगर हिंदी बैल्ट पूरी भी आ जात माइनॉरिटी के हम बात करते हैं माइनॉरिटी के अलग-अलग रेफरेंस है तो वो करना होगा अब आप देखें कि किस तरीके से प्रधानमंत्री नरन्मोदी जब अभी देश के बार जब गए भी दौरे पर तो वहां की मजजित होकर आए आपने देखा होगा कि जो ओबी स की समाज है जो पिछड़ा समाज रहे माइनॉरिटी स को उंके पास भी जाते हैं लेकिन इसके उतरा आपने यह वी देखा शीपिमाइनॉर्टी को classic नहीं देखेली है किसी भी माईनॉरिटी को को टिकेट राजशान MARsen इसलिए अदिती शायद सवाल उठ रहा है और विपक्ष इस सवाल को उठा भी रहा है क्योंकि वग्भी खत्म हो रहा है एक कमेंट जरूर चाहेंगे मुकेश जी और भरत जी आप दोरों से जरूर नहीं करेंगे इनकी जो इसकीम के हालात थे दैनिय अश्टिती थी उनको ठीक करेंगे और उसमें क्या बहतर हो सकता है लिकिर राजस्तान प्रदेश की जनता है जो परेशान है आप सिर्फ एक समिश्या के नाम पर संडे बसक्रम इंडाल समय आप सत्ता में है आप विपर्श की बूभी का चोड़ी और जादारी हो ने अच्छी बात है कि आप वैल्यू कर रहे है टाइम की की होना चाहिए लेकि भी कितने दिन है अभी पूरे पांच सबस्ता ब ख़म लेकिन पिछली सरकार में पिछली सरकार में जर्थ की सरकार इब फैस्या बिदिन है कि 30 संत्ता कैसे बैठे हaweeee एप भी तो शुखात है अभी तो दे कि या करते हैं कि पने मंत्रे बंडर विस्तार हो भिर देखते किते तेजी से काम करते हैं नहीं करते हैं स्वास्त जैसी योजनाओं को तो चालू रखे चली अच्छी बात है भरत जी विपक्ष में होने के नाते आप लोग याद दिलाते रही चली क्योंकि वक्त खत्म हो चुका है बहुत शुक्रिया आप सभी का इस चर्चा में शामिर होने के लिए तो देखिए MP में कैबनेट विस्तार हुआ वहाँ पर जो कैलकुलेशन थी क्या वही राजिस्तान में नजर आएगी या राजिस्तान में कुछ और सिनेरियो बन सकता है कैबनेट का गडित कैसा होगा कयास बहुत कुछ लगाए जा रहे लेकि इतना जरूर है कि बैलन्स ये टीम होगी मौका सबको दिया जाएगा और इसके लिए जरूरी नहीं कि सिर्फ experience चेहरे ही मंत्री बंडल में आए ने चेहरे पहली बार मने विधायक को भी मंत्री बंडल में शामिल किया जा सकता है चलिए सिक साथ, Big Fight Live में आज के लिए बस इतना है, नमस्का.